जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ काली माता सिद्धि प्राप्त मंत्र। अगर ये माँ काली की सिद्धि को आप प्राप्त करना चाहते हैं तो सात्विक रूप से आप अपने घर में माता काली के इस मंत्र को इस तरीके से जपिए जैसे मैं आपको बताऊंगी। मात्र पाँच दिन में ही आप लोगों को काली माता की सिद्धि प्राप्त होती है, वो भी इस मंत्र के जरिए से। और मंत्र के साथ जो छोटी सी पूजा है वो तो वैसे भी आप अपने घर में करते ही होंगे। अगर उस पूजा को आप मंत्र के साथ जपेंगे तो आपको पाँच दिन में माँ काली की सिद्धि प्राप्त हो जाएगी। यानी कि काली माता आपके पास और आपके घर में हमेशा के लिए सिद्ध हो जाएगी। और इतना तो आपको पता ही है कि जब कोई भी देवी देवता हमारे घर में सिद्ध हो जाता है या हमारे पास हो जाता है तो वो देवी देवता हमारे एक कहने से हमारे सभी कार्य करने लगता है। अब चाहे हम उसे अच्छे कार्य पे चलाएं, चाहे हम उसे बुरे कार्य पे चलाएं, वो हमारी मर्जी होती है। लेकिन जो अच्छा करते हैं तो माता भी उनके साथ अच्छा करती है, जो बुरा करते हैं तो माता बाद में उनके साथ भी बुरा ही करती है। तो अगर आप चाहते हैं माता की सिद्धि को प्राप्त करना, जैसे किसी व्यक्ति को माता की सिद्धि प्राप्त भी हो जाती है तो उस व्यक्ति को माता स्वयं अपने रूप में दिखने लगती है। जी हाँ भक्तों, जो काली माँ का बिल्कुल स्वयं रूप है वही रूप हमें दिखता है बार बार। जैसे हम मूर्तियों में, तस्वीरों में देखते हैं, वही रूप हमें माता काली का दिखने लगता है हकीकत में भी और सपने के माध्यम में भी। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताऊंगी। बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। कुछ काली माता के ऐसे भक्त हैं जो माता जी की सिद्धि को प्राप्त करना चाहते हैं और वही सिद्धि प्राप्त करने के लिए बड़ी बड़ी पूजा पाठ, बड़े बड़े मंत्र जाप, बड़ी बड़ी सिद्धि साधना सब कुछ करते हैं। लेकिन इतना कुछ करने के बाद भी कुछ लोगों को ही माता की सिद्धि प्राप्त होती है और कुछ लोगों को माता की सिद्धि नहीं प्राप्त हो पाती है। तो जिन लोगों को इतना कुछ करने के बाद भी सिद्धि नहीं प्राप्त हो रही है, ये कार्य केवल वही व्यक्ति करे जिसके पास ऑलरेडी है सिद्धि, उसको प्राप्त है, तो वो इस कार्य को ना करे। तो मैं आपको एक मंत्र बताऊंगी जिस मंत्र के ज़रिए से आप काली माता की सिद्धि को प्राप्त भी कर सकते हैं और उसी के साथ साथ आप माता काली से बात भी कर पाएंगे और माता आपको खुद अपने रूप में दिखने लगेगी।
तो चलिए मैं आप लोगों को पहले बता देती हूँ इस मंत्र को किस तरह से आपको यूज़ करना है, यानी कि इस्तेमाल करना है। तो देखिए भक्तों, अगर आप चाहते हैं माता की सिद्धि को प्राप्त करना तो पाँच दिन तक लगातार इस मंत्र का आप जाप करें, जो मैं आपको मंत्र देने जा रही हूँ। इस मंत्र को आप कम से कम इकतालीस बार जपें या फिर इकताल इकतालीस बार अगर आप नहीं जाप पाते हैं तो सिर्फ इक्कीस बार जपें, ठीक है। वो आपको किस तरह से जपना है ये भी मैं बता दूँगी, पर पहले आप लोग मंत्र देख लो। मंत्र आपको नोट करना है एक बुक में, ताकि आप अच्छे से इसको याद करके फिर इसका इस्तेमाल करके माँ काली की सिद्धि को प्राप्त कर सको। और सिद्धि तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है पूजा पाठ में। जिस व्यक्ति के पास सिद्धि साधना नहीं है वो व्यक्ति किसी काम का नहीं होता। तो अगर आप भी भगत बनना चाहते हैं या माँ काली की पूजा पाठ करते हैं तो सिद्धि ज़रूर सबसे पहले माता की प्राप्त करें। माता महाकाली करे जगत की रखवाली, पूजे देव जिसे पूजे तीनों लोक धर्मा वाली, सत्य का दीप जगाने वाली, पापी दुष्ट को मिटाने वाली, दुर्बल को सहारा देने वाली, धर्म का पूज दीप जलाने वाली माता महाकाली, अधर्म का नाश करने वाली। जो भी नर नारी याद करे जगत माता है, माता बनकर प्यार करे, हर काम में सहारा बनकर संसार का कल्याण करे। जय जय महाकाली माता तेरी जगत जय जयकार करे। इति सिद्धम। ठीक है, ये मंत्र आपको कितना प्यारा सा दिख रहा है, पर बड़ा मंत्र है और इसी मंत्र को आपको कम से कम इक्कीस बार या फिर इकतालीस बार जपना है। इसका इस्तेमाल करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस रुद्राक्ष की माला लेनी है। अगर माला भी नहीं है तो आप इसे करमाला से भी जाप कर सकते हैं इक्कीस बार। और इसको जब भी आप जाप करेंगे तो अपने हाथ में दो लौंग लेके माता की जाप करेंगे और बाद में वही लौंग आपको अपने घर के मंदिर में रखनी है, फिर दूसरे दिन फिर उसे उठा के फिर जाप करना है। ये पाँच दिन तक आपको इस मंत्र को जाप करना है। पाँच दिन में माता की सिद्धि प्राप्त हो जाएगी। और जो दो लौंग आप जिससे जाप कर रहे हैं, बाद में उस लौंग को आप अपने ऐसी जगह रख दें अपने घर के अंदर ही, जहाँ पर मतलब आप जो कोई उसे छेड़े ना या कोई उसे तोड़े ना, किसी भी चीज़ की कोई ना हो, अच्छे से उसको रख दें। और आप देखना पाँच दिन में ही आपको माता के दर्शन होने लगेंगे, माता दिखने लगेगी, धीरे धीरे करके आपसे बात भी करने लगेगी। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अगर कुछ और पूछना है कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें।